करने वाले देश की छवी आंतर राश्ट्रिय स्तर पर उजागर करने वाले विकास पुरुष भारत के प्रधान मंत्री मानिय श्री नरेंद्र मोधी जी से मैं आग्रह करती हूँ कि आज के इस अत्यंत आनंद के अवसर पर अपने बहुमोल विचारों की सोगाद से हमें उप मन्च पर विराजमान महाराष्ट के राजपाल स्रिमान प्रगत स्वी जी यहां के लोगप्रिय मुख्यमत्री अकनाज सिंदे जी इसी धर्ती के संतान और महाराष्ट के उजवल भविश्व के लिए प्रयत्नरत स्रित्देवेंद्र जी नितीन जी राव साब दानवे, डॉक्टर भारती ताई और विशाल संख्या में पधारे हुए नाकपूर के मेरे प्यारे भाई और बेहनों आज संकस्ती चतूर्थी आहे कौन ते ही शुपकाम करता ना आपन प्रथम गनेश पुजन करतो आज नाकपूरात आहोद तर टेकडी चा गनपती बापाना माजे बंदन 11 दिसंबर का आज का दिवस संकस्ती चतूर्थी का पवित्र दिवस है आज महराश्ट्र के विकास के लिए 11 सितारों के महा नक्षत्र का उदय हो रहा है पहला सितारा हिंदू रजय समराठ बाणसाफ ठाकरे महराश्ट्र समरुद्धी महामार्ग जो अब नागपूर और स्रिडी के लिए तैयार हो चुका है दूसरा सितारा नागपूर एम्स है जिसका लाब विदर्प के एक बड़े ख्षेत्र के लोगों को होगा तीसरा सितारा नागपूर में नेशनल इंस्टिटूट अब वन हेल्थ की स्थापना है चौथा सितारा रक्त समंदी रोकों की रोक्थाम के लिए चंद्रपूर में बना आईसी एमार का रिसर्च सेंटर है पांचवा सितारा पैट्रो केमिकल छेत्र के लिए बेहत एहम सिपेट चंद्रपूर की स्थापना है चट्था सितारा नागपूर में नाग नदी के प्रदिशन को कम करने के लिए शुरू हुआ प्रोजेक्ट साथवा सितारा नागपूर में मेट्रो फेज बन का लोकारपन और दूसरे फेज का सिलान्यास है आठवा सितारा नागपूर से बिलाधपूर के बीच आज प्रारंभ हुई बन्दे भारत एक्सप्रेस है नवा सितारा नागपूर और अजनी रेल्वे स्टेसन के उनर विकास की परियोजना है दस्वा सितारा अजनी में बारा हजार होर्स पावर के रेल इंजीन के मेंट्रेनेंस दीपो का लोकारपन है ग्यारवा सितारा नागपूर इटारसी लाइन के कोली नरकेड रूड का लोकारपन है ग्यारवा सितारों का ये महानक्षत्र महाराश्ट्र के विकास को नई दिशा देगा नई उर्जा देगा आजहादी के 75 साल के अमरित महोसों में 75,000 करोड रूपिय के इन विकास कारियों के लिए महाराश्ट्र को महाराश्ट्र की जन्ता को बहुत बहुत बदाई साथियों आज का ये आयोजन इस बात का भी प्रमाण है कि डबल इंजिन की सरकार महाराश्ट्र में कितनी तेज गती से काम कर रही है सम्रद्धी महामार्थ से नागपूर और मुंबई के बीच दूरी तो कम होगी ही ये महाराश्ट्र के 24 जिलों को आधुनिक कनेक्टिविटी से जोड रहा है इसे खेती किसानी को आस्था के विबिन स्थलों में आने जाने वाले स्रद्धालूओं को उद्योगों को बहुत बड़ा लाब होने वाला है रोजगार के नए आउसर बनने वाले साथियों आज के दिन की एक और विशेष्टा है आज जिनी योजनाओं का लोकारपन हुआ है उनमें इंफ्रास्ट्रक्चर विकास का होलिस्टिक वीजन दिखता है एम्स एक अपने आप में अलग तरह का इंफ्रास्ट्रक्टर है और समुर्दी महामर दूसरी तरह का इंफ्रास्ट्रक्चर है इसी तरह बंदे भारत एक्सपेस और नाकपूर मेट्रो दोनों ही एक अलग प्रकार का करेक्टर है उस इंफ्रास्ट्रक्चर का लेकिन ये सब एक बूके में एक गुलदिस्ते में अलग अलग फूलों की तरह जिससे निकल कर विकास की खुश्वू जन जन तक पहुँचेगी विकास के इस गुलदिस्ते में बीते आट वर्सों की महनत से तयार विशाल बगीजे का प्रतिविम्ब भी है चाहे बात सामान दे मानवी के लिए हिल्केर की हो या फिर वेल्ट क्रियेशन की हो चाहे बात किसान को ससक्त करने की हो या जल सवरक्षन की हो आज पहली बार देश में ऐसी सरकार है जिसने इंफ्रास्ट्रक्चर को एक मानिविय स्वरूप दिया इंफ्रास्ट्रक्चर का एक ऐसा हुमन टच जो आज हर किसी के जीवन को सपर्ष कर रहा है हर गरीब को पांच लाक रुपिये तक का मुप्त इलाज देने वाली आईश्मान भारत योजना हमारे सोचल इंफ्रा का उधारन है काशी के दारनात उज्जेन से लेकर पंडरपुर तक हमारे आस्था सलों का विकास हमारे कल्चरल इंफ्रा का उधारन है 45 करोर से ज़्यादा गरीबों को बैंकिम सिस्टिम से जोडने वाली जंधर योजना हमारे फाइनशल इंफ्रा स्रक्टर का उधारन है नाकपूर एम जैसे आदुनिक अस्पताल खोलने का अभियान हर जिले में मेडिकल कॉलेज खोलने का अभियान हमारे मेडिकल इंफ्रा स्रक्टर का उधारन है और इन सब में जो बात कॉमन है वो है मानिविय संबेदनाओं का तत्व हुमन टच्च संबेदन सिल्टा इंफ्रा स्रक्टर को हम सिर्फ निर्जीव सडकों और फ्लाइवर तक नहीं समेट सकते इसका विस्तार कहीं जादा बड़ा है और साथियों जब इंफ्रा स्रक्टर के काम में संबेदना नहीं होती उसका मानविय स्वरूप नहीं होता सिर्फ इड पत्थर सिमेंट चूना लोहा दिखता है तब उसका नुक्षान देश की जनता को उठाना पड़ता है सामान ने मानवी को उठाना पड़ता है मैं आपको गोसी खुर्ट डेम का उदाहर देना चाहता हूँ तीस पैंतीस साल पहले इस डेम की निव रखी गई थी और उस समय उसका अनुमानित खर्च चार सो करोड रुपे के आसपास था लेकिन बरसों तक सम्वेद नाहिन कार्य शैली के कारण बरसों तक वो डेम पुरा नहीं हो पाया अब देम का अनुमानित खर्च चार सो करोड से बढ़ करके अठारा हजार करोड रुपे हो गया 2017 में डबल इंजीन की सरकार बनने के बाद इस डेम का काम तेज हुआ है हर समस्या को सुल्जाया गया है मुझे संतोस है कि इस वर्स ये डेम पूरा भर पाया है आप कल्पना कर सकते हैं इसके लिए तीन दसक से जादा लगे तब जाकर इसका लाब गाउं को किसान को मिलने लगा भाई और भेनों आज़ादी के अमरित कान में देश विक्षिद भारत के विराड संकल्प के साथ आगे बढ़ रहा है विक्षिद भारत के निर्मार का रास्ता है भारत की सामुहिक ताकत विक्षिद भारत के निर्मार का मंत्र है राश के विकास के लिए राज्य का विकास बीते दसकों का हमारा ये अनुभव रहा है कि जब हम विकास को सीमीत रखते है तो आउसर भी सीमीत हो ही जाते है जब सिक्षा कुछी लोगों कुछी वर्गों तक सिमित थी तो राश का टैलेंट भी पूरी तरह निखर कर सामने नहीं आ पाया जब बैंकों तक कुछ लोगों की पहुँच थी तो व्यापार कारोबार भी सिमित ही रहा जब बहतर कनेक्टिविटी केवल कुछ सहरों तक सिमित थी तो ग्रोध भी उसी दाइरे तक सिमित रही यानि विकास का पूरा लाब ना तो देश की बड़ी आबादी को मिल पा रहा था और ना ही भारत की असली ताकत उभर के सामने आ पा रही था बीते आठ वर्षों में हमने ये सोच और एप्रोच दोनों बड़ली है हम सबका साथ सबका विश्वास सबका विकास और सबका प्रयास इस पर बल दे रहे हैं और जब मैं सबका प्रयास कहता हूँ तो इसमें हर देश वासी शामिल है और देश का हर राज्य शामिल है छोटा बड़ा जो भी हो सबका सामर्थ बढ़ेगा तब जाकर भारत विक्सित बनेगा इसलिए हम उनको प्रोचाहित कर रहे हैं जो पीछे रह गए वन्चित रह गए जिनको छोटा समझा गया यानि जो पहले बन्चित था वो अब हमारी सरकार की वरियता में है इसलिए आज छोटे किसानों के लिए वरियता के आधार पर काम किया जा रहा है पी-एम किसान सम्मान निजी का बड़ा लाब यहां विदर्ब के किसानों को भी मिला है यह हमारी ही सरकार है जिसने पशुपालकों को वरियता देते हुए किसान क्रेडिट कार की सुविदा से जोड़ा है हमारे रेहडी पट्री ठेले वाले भाई बेन स्ट्रीट वेंडर्स उन भाई बेनों को भी पहले कोई पुछता नहीं था वो भी वंचित थे आज ऐसे लाखों साथियों को भी वरियता देते हुए बैंक से आसान रण मिल रहा है साथियों वंचित को वरियता वंचित को वरियता इसका एक और उदान हमारे आकांशी जिलों का भी है देश में सो से अधिक जिले ऐसे हैं जो आजादी के इतने दसकों बाद भी विकास के अनेक पैमानों पर बहुत पीछे थे इन में से ज़्यादा तर आदिवासिक शेत्र से हिंसा से प्रभावित शेत्र से इन में मराठवार और विदर के भी अनेक जिले शामिल है बीते आठ वर्सों से हम देश के ऐसे ही बंचित शेत्रों को तेज विकास की उर्जा का नया केंद्र बनाने पर बल दे रहे हैं आज जिन प्रोजेस्ट का लोकारपन और शिलान्यास हुआ हैं वे भी इसी सोच और एप्र प्रोज का प्रकट रूप है चाथियों आज आप से बात करते हुए मैं महरास्त्य के लोगों को देश के लोगों को भारत की राजनीती में आ रही एक विकृती से सावधान भी करना चाहता हूं यह विकृती है शौट कट की राजनीती की यह विकृती है राजनीती स्वार्त के लिए देश का पैसा लुता देने की ये विक्रुती हैं करदाताओं की घाड़ी कमाई को लुटा देने की शौर्ट कर्ट अपनाने वाले ये राजनितिक दल ये राजनितिक नेता देश के हर करदाता के सबसे बड़े दुश्मन है जिनका मकसद सिर्फ सत्ता में आना होता है जिनका लक्ष जूठे वाइदे करके सिर्फ सरकार खड़पना होता है वो कभी देश नहीं बना सकते आज एक ऐसे समय में जब भारत अगले पचीस वरसों के लक्षों पर काम कर रहा है तो कुछ राजनितिक दल अपने नीजी स्वार्त में भारत की अर्थ ववस्ता को तबाह कर देना चाहते हैं हम सब को याद होगा जब पहली आउद्योगी क्रांती आई हिंदुस्तान उसका लाब नहीं उठा पाया दूसरी तीसरी आउद्योगी क्रांती में भी हम पीछे रहें लेकिन आज जब चौथी आउद्योगी क्रांती का समय है तो भारत इसे गवान नहीं सकता मैं फिर कहूंगा ऐसा आउशर किसी देश के पास बार बार नहीं आता शौट कर्ट से कोई देश चल नहीं सकता देश की प्रगति के लिए स्थाई विकास, स्थाई समाधान के लिए काम करना एक लॉंग तम वीजन बहुत ही जरूरी है और स्थाई विकास के मूल में होता है इंफ्रास्टर्चर एक समय दक्षिर कोरिया, साउथ कोरिया भी गरीब देश था लेकिन इंफ्रास्टर्चर के माध्यम से उस देश ने अपना भाग्य बदल दिया आज खाड़ी के देश इतना आगे इसलिए भी है और लाखो भारतियों को महां रोजगार मिलता है लाखो भारतियों क्योंकि उन्होंने भी बीते तीन चार दसकों में अपने इंफ्रास्टर्चर को मजबूत किया है आधुनिक किया है और फ्यूचर रेडी किया है अरे कट आपको पता होगा आज हिंदुस्तान के लोगों को सिंगापूर जाने का मन करता है कुछ दसक पहले तक सिंगापूर भी एक सामान्य आईलेंड कंट्री हुआ करता था फिशरी से कुछ रोजी रोटी लोग कमा लेते थे लेकिन सिंगापूर ने इंफ्रास्टर्चर पर निवेश किया सही आर्थिक नीतियों पर चला और आज वो दुनिया की अर्थे ववस्ता का इतना बड़ा केंद्र बड़ा हुआ है अगर इन देशों में भी शॉर्टकट की राजनिती हुई होती टैक्सपेयर का पैसा लुटाया गया होता तो ये देश कभी उस उन्चाई पर नहीं पहुँच पाते जहां आज है देर से ही सही भारत के पास अब ये अवसर आया है पहले की सरकारों के समय हमारे देश के इमानदार करदित दाताओं ने जो पैसा दिया वो या तो ब्रस्टा चार की भैंट चड़ गया या फिर वोट बैंक को मजबूत करने में खब गया अब समय की मांग है कि सरकारी खजाने की पाई पाई का उप्योग देश की पूझी युवा पीड़ी के उजवल भविश के लिए निर्मान पर खर्च होनी चाहिए मैं आज भारत के हर युवा से आगर करूंगा हर टेक्स पेर से आगर करूंगा ऐसे स्वार्थी राजनितिक दलों को ऐसे स्वार्थी राजनितिक नेताओं को एक्सपोर्च करिए आमदनी अठनी खर्चार रुपेया ये वाली कुनिति लेकर के जो राजनितिक दल चल रहे हैं वे इस देश को भीतर से खोखला कर देंगे दुनिया के कई देशों में हमने आमदनी अठनी खर्चार रुपेया ये ऐसी कुनिति की वज़े से पूरी अर्थ बवस्ता को तबाह होते देखा है हमें मिलकर भारत को ऐसी कुनिति से बचाना है हमें याद रखना है एक और आमदनी अठनी खर्चार रुपेया ये वाली दिशाहिन कुनिति और सिर्फ स्वार्थ है वहीं दूसरी और देश हीत और समर्पन भाव है थाई विकास स्थाई समाधान का प्रयास है आज भारत के युवाओं के पास जो अवसर आया है वो हम ऐसे ही जाने नहीं दे सकते और मुझे खुशी है कि आज देश में स्थाई विकास और स्थाई समाधान को सामान्य मानवी का भी जबर्जस समर्तन मिल रहा है अभी पिछले सब्ता गुजरात में जो चुनाव के नतीजे आये है वो स्थाई विकास और स्थाई समाधान की आर्थिक नीती विकास की रण नीती का परणाम है मैं स्थाई विकास के विजन को समझिये उसके महत्व को समझिये आज देश के लिए उसकी कितनी जरुप है उसको समझिये स्थाई विकास के बजाए स्थाई विकास करके भी आप चुनाव जीच सकते है बार बार चुनाव जीच सकते है ऐसे दलोगों मैं कह रहा जाता हूँ आपको डरने की जरुद नहीं है मुझे विश्वास है जब आप देश हित को सरवो पर रखेंगे तो शौर्टकर की राजनिती का रास्ता भी जरूर त्याक करेंगे बाई और बेनों एक बार फिर महारास्त्र के लोगों को देश के लोगों को इन परियोजनाओं के लिए मैं बहुत बहुत बढ़ाई देता हूँ और मैं मेरे नवजवान दोस्तों से कहता हूँ ये जो मैंने आज ग्यारा सितारे दिखाए है जो मैंने आज ग्यारा सितारों के आपके सामने गिंती किये ये ग्यारा सितारे आपका भविश्य गड़ने वाले है आपके लिए अवसरों को जन्म देने वाले है और यही रास्ता है यही रास्ता सही है एसह पंथा हा एसह पंथा हा इस मंत्र को ले करके आए पुर्ण सबर्प्रण भाव से अपने आपको खबा दे पचीज साल का ये मोका हम जाने नहीं देंगे दोस्तों बहुत बहुत धन्यवाद तरह पन पाहिला नुक्तच पंतप्रधा नरेंद्र मोदी यांचा हसते बाला साइप ठाकरे सम्रुद्धी महामार्गाचा लोकारपन जालेला है पन्तप्रधान जान्चा हसते मोदीन जा हसते नाकपूर मुंबई सम्रुद्धी महामार्गाचा हे लोकारपन होता सुन 701 किलोमेटर लांबी चाहा दुरूत गती मार्ग देशातला सर्वाधीक लांबी चा मार्गटरला है तर आपल्या भाष्ना मदे पन्तप्रधानानी मुख्यमंत्र एकनाच शिंदे आणी उपमुख्यमंत्री देवेंद्र फड्न वीसी आमचा कामाचा कउतु कही केलेला है पन्तप्रधानांचा हसते विकास कामाचा उठगाटन आज होता है अच्छा दिवस महाराष्क्रा साथी अत्यांत महत्वाचा दिवस आहे करन सम्रुद्धी महामार्गाचा लोकारपन मझे देशातला हा सरवाधिक मुठ्धा प्रकल्पासुन सम्रुद्धी महामार्गाचा उभारनी साथी तबल 55,000,001,500,000 मेट्रीक्टन सीमेंट चा वापर करने हैं, तसथ 5,064,088 मेट्रीक्टन स्टील चा वापर या मधी करने ते लिला थे, हां महामार्ग उभार नी साथी 36,000 अधिक मजुरानी घाम गाय लिला हैं, ही थेट दुरुश्या पन पहातो है या कार्यक्रमाची ही दुरुश्या है सम्रुद्धी मुझे विकाशाला चालना मिल आसा पंतप्रधानानी आपला भाशनात महंट लेला है डबल इंजिन सरकार कड़ुन वेगान काम होता है तानी त्यामे तैनी मुख्यमंत्री एकनात श होड्या कड लागलेला होता सम्रुद्धी महामार्गा चा लोकार पन पंतप्र धान्चा हसते करना दालेला है ही ठेट दुरुष्चा पन पहातो है आजसा दौरा जो आहे पंतप्रधानांचा हा सम्रुद्धी महामार्गा आणि अनेक विकास कामांचा लुकारपना से थी आज महाराश्ट्रातला हा तेंचा दौरा आहे आणि नुकतस तेनी आपले भाष्णा मधे जे संबोध लेला है भाष्णा मधन तेनी सांगित लेला है विकास कामा जी आहे थी विकास कामा देशाचा लक्षवेदून घेतायत या विकास कामा मूले देशाला चालना मेला राहे राज्जा मधे अधिक सम्रुद्धी होना र तेंचा हस्ते विकास कामांचा उद्गाटंग करना तरेला है ही थेट दुरुश्यापणिया कार्यक्रमाची पहातो है